हेलो बच्छो अब हम लोग देखने जा रहे हैं सोशल चेंज के टाइप में रेविलुशन ठीक है हमने हर एक पार्ट में अलग अलग पार्ट में एविलुशन प्रॉग्रेस डेवलप्मेंट बहुत अच्छे से क्लियर किया है अगर किसी बच्छे ने अभी भी नहीं देख होता है क्रांती आपने नाम बहुत बार सुना होगा फ्रेंच रेविलुशन इंडस्ट्रियल रेविलुशन साइटिफिक रेविलुशन है ना वाइट रेविलुशन ग्रीन रेविलुशन ठीक है इस तरीके की चीज़ें आपने सुनी होंगी तो रेविलुशन भी सोसाइ कह देते हैं विकास भी नहीं कहते हैं प्रग्रती भी नहीं कहते हैं उद्विकास भी नहीं कहते हैं जबकि यह भी development करने का काम करते हैं यह भी चीजों को आगे बढ़ाने का काम करते हैं है तो फिर हमें चरम का मतलब जानते हो ना, फिर उसके बाद वो उपर नहीं जा सकता, बहुत उपर पहुंच है, इस से उपर कोई नहीं, है ना, वो होता है आपका चरम, यानि की पीक लेवल, हाइस लेवल पे, जब कोई चेंज बहुत जाता है, तो क्या होता है, उस कंडिशन में हम कहते है कि हाँ, रेवलिशन हो रहा है, क्रान्ती हो रही है, ठीके, जैसे आपकी मालनो सुसाइटी X है, ठीके, X है, अब यहाँ पे कुछ दिक्कते परेशानिया हैं, अब लोग चाहते हैं कि यह जो सिस्टम है, X सिस्टम यह बदल जाए, ठीके, तो X सिस्टम क्या होगा, X में कि हाँ, चलो, इसमें कुछ अच्छी चीज़ें मैंने डाल दी, ठीके, तो मतलब यह रेवलिशन का एक्जाम्पल नहीं होगा, कि X में हमने Y जोड दिया और उस सिचुएशन को अच्छा बना दिया, ठीके, मतलब जो सिचुएशन अभी चल रही है, उसमें मैंने कुछ औ और अच्छी चीज़ें, कुछ और लोगों को कल्याणकारी चीज़ें जोड दी, welfare schemes जोड दी और चीज़ें कंडिशन अच्छे होगी, तो यहां पर इसको हम revolution नहीं कहेंगे, तो revolution किसको कहेंगे, जब हमारा मानलो X सिस्टम है, मतलब मानलो हमारी society की condition X है, अब इसमें कु X था, अब यहां पर X का कोई नामों निशान नहीं है, अब आपको एक नई चीज़ देखने को मिल रही है, वो क्या है Y, मतलब अमूल चूल परिवर्तन हुआ है, हिंदी में अमूल चूल, इंग्लिश में radical change, की वर्ड है आपका radical change, जब radical change दिखने को मिलता है आपको society में तो वहां पर आपका revolution होता है, क्रांती होती है, ठीके, इसलिए यहां पर जो change का level होता है, वो अपने peak level पे होता है, ठीके, चरम स्तर पर होता है, जब ऐसे करके कोई परिवर्तन हो जाता है, तो जो हमारी इस समय की विवस्था है, वो पूरी तरीके से बदल जाती है एक द आपको दूसरी वाली विवस्था में देखने को नहीं मिलते हैं, ठीके, तो इसी को हम क्या बोलते हैं, कि revolution हुआ है, ठीके, जैसे French Revolution के बाहर में पढ़ लेना, आपको पता चल जाएगा, फ्रांसेसी क्रांती बहुत important है, फ्रांसेसी क्रांती से August कौन्थ, हमारी जो father of sociology है वो बहुत जादा प्रभावित थे, हमारी sociology जो आई है ना, हमारे सामने आज जिसको हम पढ़ रहे हैं, वो बहुत हद तक, मतलब 99% उसके पीछे किसका हाथ है, French Revolution का, क्योंकि French Revolution में समाज में, फ्रांसेसी क्रांती ने हमारी society में इतने drastic change किये, कि August कौन्थ ने महसूस किया तो चलो हम sociology एक discipline बनाते और उसमें study करते हैं, मतलब इतना drastic change लेकर के आगई थी revolution, ठीके, अब अगर हम mobile करांती की बात करें, तो mobile करांती भी चली, देखो पहले, लोग क्या करते थे, कहीं दूर जाना होता था, और एक दूसरे से contact करना पड़ता था, या किसी को कोई संद उतनी दूर से जाएगा, वहां से फिर उसके परिवार से मिलेगा और कहेगा कि आपके parent या आपके husband का ये message है, ठीके, और कितने दिनों बाद वो message पहुंचेगा उन तक, ठीके, उसके बाद हमारे mobile phones वगेरा आने शुरू हुए, mobile phones आए, जब तो वो भी बहुत कम लोगों के पास हुआ करते थे, जो बहुत rich थे, ठीके, और जो गरीब है, अगर वो मालो phone खरीद भी लेते हैं किसी तरीके से, तो उनके पास इतना पैसा नहीं है, daily income नहीं है, कि वो उसमें पैसे उसमें डलवाएं, ठीके, तो उसके बाद फिर ये आए आए आपके जियो वाले, जियो वालों ने क्या किया, सस्ते phones प्रोवाइट करवाने शुरू कर दिये, और उन्होंने कहा कि इंटरनेट भी आपको बहुत सस्ता मिलेगा, तो सब के मन में आया, बहुत गरीब से गरीब लोगों के मन में आया, कि एक phone तो होना चाहिए, अब आप देख रहे हो कि एक पर फोन की संख्या कितनी जादा बढ़ गई है ना, एक तो छोड़ो एक से जादा रहने लगे है फोन, हर एक इंसान के पास अपना परसनल फोन है, तो क्या है है, कितना ड्रास्टिक चेंज है, पहले से कंप्यार करो और अभी का, कितना ड्रास्टिक चेंज हुआ है, है न तो यह जो चेंज होते हैं इतने बड़े लेवल के, इसी को हम रेविल्यूशन कहते हैं, जैसे पहले लोग अंदर विश्वास में डूबे हुए थे, चर्च की बाते मानते थे, उसके बाद क्या हुआ, लोगों ने साइंस टेवलब करना शुरू किया, नैने आजार बनान शुरू की और साइंस लेकर किया चीजों को तारकिक्ता के आधार पर उन्होंने पेश करना शुरू किया, कि चीजे लॉजिकल होती है, आप इसको बिलीव सिस्टम पर बिल्कुल भी बेस नहीं मान सकते, हर चीज के पीछे एक कॉस होता है, और हर एक कॉस का एक एफेक्ट होता है, यह definite बात है, इसमें कोई भगवान वगेरा को बीच में मत लाइए, ठीके, तो यह सारी चीजे हैं, जिसकी वज़े से लोगों के mindset में इतना बड़ा चीज आया कि उन्होंने भगवान का प्लेस एक अलग किनारे कर दिया, और अपनी डेली लाइफ का, और अपनी जैसे जिदेगी जीते हैं, वो उसमें जो जो चीजे करते हैं, ठीके, उसमें भगवान को निकाल दिया उन्होंने, ठीके, आप उन्होंने क्या कहा, कि God help those who help themselves, मतलब आप अपनी help खुद करें, आप खुद logical बनिये, ठीके, God को उन्होंने एक साइट में कर दिया, तो पहल है, उन्होंने का मानना था कि चलो, भगवान की मर्जी होगी, तो हो जाएगा, अपना effort नहीं लगाओगी, तो भगवान की मर्जी कैसे होगी, अब सब logical way में आ गए, तो इस तरीके से science भी आया, science की ही वज़ज़ से ही सारी चीज़े आई, जब लोगों ने कहा कि हमें प्रूफ दीज़, अब ही क्या था, भगवान को किया ऐं, यहां से आ-, ठींनि और शिकली अर्च पर ओप्स разбया की आप द mortality दीजिए, तो इसकी कैसे मिलेगा, science की त् गायाओ, भवरान, यहां पर जाकर कि आपिनलेग कर आब तो हर एक चीज पर आप observation करिये, आपको पता च तो मतलब हर चीज में अब साइन्स आ गया है तो यह क्या है साइन्स रेविल्यूशन है व्याग्यानिक क्रांती है कि जहां पहले लोग बिल्कुल डूबे रहते थे इश्वरी सत्ता के अधीन रहते थे और हर एक बात मानते थे चर्च की एक्स्प्लाइट होते थे अब उन् स्तर का परिवर्तन अमूल चूल परिवर्तन ठीक है तो यह तो हो गया रेविल्यूशन फिनिश समझ गयोगे इसको बुक में जरूर पढ़ना मैंने आपको समझाया है सिर्फ एड़प्टेशन अनुकूलन अनुकूलन तो शब्द समझ रहो ना अड़प्टेशन कोई चेंज है ठीक है अब आप वहां पर रहोगे तो वहां के तौर तरीके वहां की जैसी सुसाइटी है वहां की जैसी लैंगवेज आप उसमें ढलने की कोशिश करोगे तो इसी को हम एड़प्टेशन कहते हैं कि जब आप बदलती हुए दशाव में अपने आपको ढ़न करने की कोशिश करते हो तो वही क्या है आपका अनुकूलन है ठीक है जब तक आप अनुकूलन नहीं करोगे तब तक कोई चेंज भी नहीं होगा सोचो अगर कोई चीज चेंज हो गई है और आप अगर उसमें एडप्ट करने की कोशिश नहीं कर रहे हो तो चेंज कैसे होग चेंज होगा ही नहीं जैसे क्लोस सूसाइटी में जो आपकी गाव को बोला गया आप इंटरकास्ट मैरेज करें आप अंतर जाती विवा करिए जाती के को ना किसी को करने मतलब इसका है वो अनुकूलन करने कि कोशिश तो जब तक भाइ junan नहीं करोंगे तब तक कोई change भी नहीं होगा इसलिए adaptation का relation है change से समझ गए बहुत इजिले आपको समझाया है इसको में जरूर पढ़ना